नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Noun के बेसिक लेक्चर थ्री को, ये बेसिक लेक्चर टू ही था, वैसे मैंने इसको दो पार्ट में कंप्लीट करने को कहा था, मैं इसको दो पार्ट में कंप्लीट करेंगे। तो अपने अब तक हमने यानी पिछले एपिसोड में जो जो देखे एक बार फिर से उसकी एक बार झलक देख लेते हैं कि आपको बताया था बेसिक लेक्चर टू ही है। अब Noun क्या होता है, it is a naming word. फिर मैंने आपको इसके टाइप बताए थे, कितने टाइप के होते हैं, proper, common, collective, material, abstract, एक एक करके मैंने डिस्कस किया था कि प्रॉपर क्या होता है, कॉमन क्या होता है। फिर मैंने आप लोगों के एग्जाम्पल के थ्रू इन चीज़ों को बताया था कि प्रॉपर में common, collective, material, abstract, example के थ्रू आप लोगों को बताया था। फिर काउंटेबल और अनकाउंटेबल का एक कॉन्सेप्ट भी मैंने आप लोगों को वहाँ सिखाया था। फिर उसके बाद हम आए थे action of noun. Action of noun में मैंने आप लोगों को सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बारे में बताया था। तीन चीज़ें हमारे सामने रह गई थी, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। और सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के थ्रू मैं, आ, मैंने आप लोगों को ये एग्जाम्पल के थ्रू समझाया था कि सब्जेक्ट किसे कहेंगे, ऑब्जेक्ट किसको कहेंगे। और फिर यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक वर्ब के बारे में बताया था कि वर्ब क्या होता है। वर्ब से रिलेटेड मैं आप लोगों को मतलब जो एक फर्स्ट वीडियो आई थी ग्रामर की, उसके अंदर भी मैंने आप लोगों को वर्ब का एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट बताया था कि सिंगुलर प्लूरल वर्ब क्या होती हैं, उनके कितने टाइप की होती है, वहाँ पर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। और इसके बाद मैंने आप लोगों को कहा था थैंक्स। तो ये था पिछला एपिसोड। आज के इस एपिसोड की शुरुआत करते हैं हम इन तीन बाकी बचे किरदारों से। तो प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के बारे में बात करेंगे। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को अभी नहीं डिस्कस करेंगे, मतलब कि अगली वीडियो में भी नहीं, कुछ वीडियोस बीत जाने के बाद जब आपका कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट पक्का हो जाएगा तब आप लोगों को ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के बारे में बताऊंगा, क्योंकि थोड़ा सा हैवी चीज़ हो जाती है ये, इसलिए अभी इसको डिस्कस करना ठीक नहीं होगा। तो बात करेंगे हम प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट की। इसका अगर आप नाम देखें तो ऑब्जेक्ट तो ये वही है, object same to same object है, बस इसके पीछे जो ये चीज़ लिखी हुई है प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, ये प्रेपोजिशनल मतलब प्रेपोजिशन, जो प्रेपोजिशन होती है, और प्रेपोजिशन क्या होती है, for example to, for, from, बहुत सारी हैं, अमंग बहुत सारी हैं, जितनी मर्जी यहाँ लिखूंगा स्पेस ही कम पड़ जाएगा। तो बहुत सारी प्रेपोजिशन होती है। और प्रेपोजिशन, ये जो प्रेपोजिशन होती है, प्रेपोजिशन के बाद जो होता है एक ऑब्जेक्ट आता ही आता है, और वो ऑब्जेक्ट कौन होता है, या तो Noun होगा या प्रोनाउन होगा। सिंपल भाषा में बताऊं तो प्रेपोजिशन जब भी किसी भी सेंटेंस में लिखी जाएगी तो उसके बाद एक Noun या प्रोनाउन आपको हंड्रेड परसेंट वहां पर मिलेगा। क्लियर हुआ? कुछ कंसेप्ट चीजें हैं, कुछ एग्जाम्पशन चीजें हैं, वो मैं अभी डिस्कस नहीं कर रहा हूं, लेकिन इतना समझ लो कि जब भी प्रेपोजिशन आएगा उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा, और ऑब्जेक्ट बनेगा कौन, Noun बनेगा। अगर Noun बन सकता है तो प्रोनाउन भी बन सकता है, क्योंकि Noun और प्रोनाउन दोनों भाई भाई हैं। Noun की रिपीटेशन रोकने के लिए प्रोनाउन ही आता है, जस्ट सिंपल, इतना ही। अब प्रेपोजिशन की एक छोटी सी डेफिनेशन मैं आप लोगों को बताऊं। देखो प्रेपोजिशन की डेफिनेशन जब हम प्रेपोजिशन पे जाएंगे वहां पर भी डिस्कस कर लेंगे, लेकिन एक छोटी सी आ, कोई इतनी बड़ी डेफिनेशन नहीं है, हम एक लोकल भाषा में ताकि आप लोग इस चीज़ को समझ जाएं उस चीज़ में इसको डिस्कस करते हैं। प्रेपोजिशन का मतलब क्या होता है, देखो, इसके एक नाम से ही क्लियर होता है प्रीपोजिशन, यानी पहले पोजीशन आएगी इसकी, और ये आएगा तो ये क्या करता है, ऐड करता है इंफॉर्मेशन को, इंफॉर्मेशन को ऐड करता है सेंटेंस में, जस्ट सिंपल, इतना ही काम है। आपको इसको एग्जांपल के थ्रू समझाएंगे। तो हम क्या करने वाले हैं, अभी हम करने वाले हैं प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इसको। जैसे कि मैंने कहा था कि हम किसी भी सेंटेंस को समझेंगे या किसी भी सेंटेंस को करेंगे तो वहां पर हम उसको ब्रेक करेंगे, और ब्रेक करने की शुरुआत हमें किससे करनी है, हमें करनी है वर्ब से। क्लियर? मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि हम वर्ब कैसे पहचानेंगे। वर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जिसमें एक्शन हुआ होता है, जिसमें काम हुआ होता है, उसको हम वर्ब कहते हैं। जैसे यहाँ पर Mohan bought a book from Delhi, इसमें अगर मैं बताऊं कि आपसे पूछूं कि इसमें वर्ब क्या है, तो मुझे लगता है कि हर बच्चा जिसने दो वीडियो लगा ली वो आसानी से बता सकता है कि बोट जो है ये वर्ब है, ये वर्ब है। अब मैं इसके ऊपर ये नहीं जाऊंगा कि कौन से टाइप की है, मतलब कि फर्स्ट वर्ब है, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है, या को, कौन सी भी, वो उसके ऊपर हम डिस्कस नहीं करेंगे। जस्ट सिंपल, ये वर्ब है, हमने पहचान लिया। अब सब्जेक्ट कैसे पहचानते हैं? जो एक्शन का डूअर होता है, जो एक्शन का डूअर होता है, ये वर्ब क्या है? खरीदना, खरीदना। ये खरीदने का काम किया किसने? मोहन ने, तो ये सब्जेक्ट हो गया। अब सब्जेक्ट होने के बाद अगर मैं कहूँ मोहन को इंग्लिश ग्रामर में कहते क्या है, इसको कहते हैं Noun, इसको कहते हैं Noun. और Noun में भी कौन से टाइप का है, ये प्रॉपर Noun हो गया। इतनी चीज क्लियर। देखिए बोट वर्ब होगी, इसको करने वाला कौन होता है? सब्जेक्ट होता है। इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, ये डूअर है। एक्शन को करने वाला क्या होता है? सब्जेक्ट होता है, डूअर कहलाता है ये। फिर ये इंग्लिश ग्रामर में इस मोहन को हम कहेंगे क्या? Noun कहेंगे। Noun में भी कौन से टाइप का? प्रॉपर। अब कहा था अगर एक वर्ब से आप व्हाट, एक वर्ब से आप व्हाट या हुम का रिप्लाई ले लें तो आपको क्या मिल जाएगा? आपको मिल जाएगा एक ऑब्जेक्ट, आपको ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। व्हाट किसके लिए लगता है? व्हाट लगता है चीजों के लिए, व्हाट लगता है चीजों के लिए, जानवरों के लिए। और हुम किसके लिए लगता है? सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन बीइंग के लिए। I have already discuss the all these things. So यहां पर फिर से आते हैं बोट वर्ब से। अगर मैं आपसे रिप्लाई लूं Mohan bought what, Mohan bought a book, अगर इसका रिप्लाई मिल रहा है तो ये बुक जो है यहां पर क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। क्लियर? एक्शन के रिसीवर को, एक्शन के रिसीवर को हम क्या कहते हैं? ऑब्जेक्ट कहते हैं। ध्यान रखना है, व्हाट या हुम का रिप्लाई और एक्शन का रिसीवर, दो चीजें होनी चाहिए। ऑब्जेक्ट बनने की दो चीजें क्या है? ऑब्जेक्ट बनने की दो चीजें, एक्शन का रिसीवर होना चाहिए, साथ ही साथ व्हाट या हुम का रिप्लाई होना चाहिए। मैं ये बात क्यों बोल रहा हूं कि व्हाट या हुम का रिप्लाई होना चाहिए, एक्शन का रिसीवर होना चाहिए, दो चीजें। अभी थोड़ी देर में इसी वीडियो में इस चीज को मैं क्लियरिफाई कर दूंगा, तभी बोला है। दो चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। दो चीजें क्या ध्यान रखनी है कि एक तो व्हाट या हुम का रिप्लाई होना चाहिए, व्हाट या हुम का रिप्लाई होना चाहिए, और सेकंड चीज क्या है, एक्शन का रिसीवर होना चाहिए। ये दो चीजें होंगी तभी वो ऑब्जेक्ट बनेगा, वरना नहीं बनेगा। अभी चीज को क्लियर करूंगा। ओके, इतनी चीज तो हमने पिछले वाले वीडियो में या पिछले वाले एपिसोड में हमने सीख ली थी। अब इसके बाद मैंने क्या लगाया, कुछ इंफॉर्मेशन ऐड कर दी। ये जो फ्रॉम है ये प्रेपोजिशन है, ये फ्रॉम है, प्रेपोजिशन है। अब शायद कोई बच्चा ये कह सकता है कि सर हमें तो नहीं पता है कि प्रेपोजिशन क्या होती है, हम तो कैसे पहचानेंगे प्रेपोजिशन। आज आपने ये वर्ड देख लिया, आज आपने ये फ्रॉम वर्ड देख लिया, तब क्या आए आने वाले सेंटेंस में जब भी आप ये फ्रॉम वर्ड देखोगे तो आपको पता नहीं चल जाएगा कि प्रेपोजिशन है। जैसे पढ़े धीरे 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 हम आगे बढ़ेंगे तब आप पढ़ते चलोगे कि ये वाली प्रेपोजिशन है, तो वो आप लोगों के दिमाग में सेट होती चलेंगी, ये वाली प्रेपोजिशन होती है। तो यही चीज़ है, आज आपने इसको सीख लिया, आने वाले जब भी सेंटेंस में आपको ये दिखेगा आपको फर्दर नहीं पता चलेगा प्रेपोजिशन है। तो ये प्रेपोजिशन है। और अभी मैंने थोड़ी देर पहले क्या कहा था, जब भी प्रेपोजिशन आएगी और प्रेपोजिशन के बाद उसके बाद क्या आएंगे, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आएंगे। और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा कौन, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट बनेंगे Noun या प्रोनाउन। अभी प्रोनाउन का डिस्कशन मैंने अभी तक नहीं किया है, तो अभी क्या किया, प्रोनाउन का नहीं किया तो अभी तक Noun का किया, तो ये दिल्ली क्या है, ये एक Noun है। Noun है, Noun में भी कौन से टाइप का है, ये प्रॉपर Noun है, क्योंकि किसी पर्टिकुलर सिटी का नेम हो गया तो प्रॉपर हो गया। काम क्या कर रहा है, ये जस्ट इसके बाद आ रहा है, प्रेपोजिशन के जस्ट इसके बाद आ रहा है, तो ये क्या बनेगा, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। अब मैंने कहा था कि जस्ट क्या देता है, एक इंफॉर्मेशन ऐड करता है। जरा देखना, अगर मैं यहाँ पे इस बुक के बाद अगर फुल स्टॉप लगा दूं और कहूं Mohan bought a book, sentence खत्म करता हूं तो मोहन ने किताब खरीदी थी, बिल्कुल सही है। अब एडिशनल इंफॉर्मेशन देने के लिए मैंने प्रेपोजिशन लगाई और उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट लिख दिया, प्रेपोजिशन और उसका ऑब्जेक्ट लिख दिया, तो एक इंफॉर्मेशन ही तो ऐड होगी। मोहन ने बुक कहाँ से खरीदी, भाई अब दिल्ली से खरीदी। तो जस्ट प्रेपोजिशन क्या काम करता है, एक इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आता है। इतना पहला सेंटेंस क्लियर हुआ। सेम अगले सेंटेंस में चलते हैं। Kunal sang a song for Anjali, यहाँ पे फुल स्टॉप लगाना मैं भूल गया हूँ, यहाँ पे फिर से लगा देते हैं। Kunal sang a song for Anjali, यहाँ पर अगर सेंटेंस को ब्रेक करने की बात करें तो सबसे पहले सेंटेंस को ब्रेक करेंगे किससे, वर्ब से। वर्ब क्या है यहाँ पे, सैंग, सिंग सैंग संग, ये वर्ब की थर्ड सेकंड फॉर्म है। फिर से मैं उस वाले कॉन्सेप्ट पे नहीं जाते हैं। ये होगी वर्ब आपके सामने, ये वर्ब होगी। ये काम किसने किया, कौन है इसका डूअर, ये रहा कुणाल, तो ये क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा, ये डूअर है। और कुणाल को इंग्लिश ग्रामर में कहेंगे क्या, इंग्लिश ग्रामर में Noun कहेंगे, और Noun में इसका टाइप कौन सा है, टाइप है इसका प्रॉपर। ये आर्टिकल होते हैं इसलिए मैं चीजें लिख नहीं रहा हूं। सॉन्ग क्या है, अब आप इस गाने का काम हुआ किसके ऊपर, इस सॉन्ग के ऊपर। ये तो एक तो रिसीवर है और दूसरा आप व्हाट या हुम का रिप्लाई लिखकर देख लो। व्हाट या हुम का रिप्लाई देखे देखोगे तो आपको सॉन्ग उसका आंसर मिलेगा। For example Kunal sang what song, song आया तो यहां पर ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। अब मैं आपसे पूछूं इस सॉन्ग वर्ड का, इस सॉन्ग वर्ड का पार्ट्स ऑफ स्पीच, या फिर कहूं इसको इंग्लिश ग्रामर में कहेंगे क्या, इसको इंग्लिश ग्रामर में क्या कहेंगे, इसको कहेंगे Noun. और Noun में भी कौन से टाइप का है ये, कॉमन, क्योंकि हर सॉन्ग को तो सॉन्ग ही कहोगे। और ये फोर क्या है, ये प्रेपोजिशन है। फोर क्या होगी, ये प्रेपोजिशन होगी। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को लिखवा दिए जो कॉमन प्रेपोजिशन होती है, फिर से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि जो कॉमन प्रेपोजिशन होगी, फॉर कि आप लोगों को क्या हो रहा है, क्या होगा कि भाई इससे आप लोगों को याद करने में थोड़ी बहुत चीज़ें आसानी रहेंगी। जैसे एक तो होगी टू, बहुत कॉमन यूज होती है, एक होगी फोर, फ्रॉम, बिटवीन, अमंग, मेरे ख्याल से इतनी बहुत है। अब भी होती है, आउटसाइड भी होती है, इतनी बहुत है एक बार, अभी फिलहाल के लिए इतनी बहुत है, जैसे जैसे आएंगे आएंगी आपको लोगों को पता चलता चलेगा। क्लियर? तो यहाँ पर ये फोर क्या है, प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद उसके क्या आते हैं, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट। तो अंजलि क्या बनेगा, इस फोर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। पीओ लिखा है मतलब प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। इस अंजलि के, अ, इंग्लिश ग्रामर में आपसे नाम पूछूं तो ये है Noun, Noun में भी कौन सा है, ये प्रॉपर। क्लियर हुआ? तो अभी हमने क्या देख लिया इस वाले सेंटेंस में, हमने ये देख लिया कि भैया ये जो, अ, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट होते हैं ये क्या काम करते हैं, क्या, कैसे आते हैं, इसके प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली। अब हम चलते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के बाद, कहाँ गया सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के बाद, अब ऊपर चलते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। देखो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, इस कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, किसी के बारे में बता देना। यहीं पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा डिस्कस करता हूँ, अभी आएंगे उस चीज़ के ऊपर। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, सब्जेक्ट लगा हुआ है और सब्जेक्ट के बारे में बताना सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है। इतनी चीज़ क्लियर। आओ जरा इसका एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एग्जाम्पल पे जाने से पहले मैं आप लोगों के सामने एक छोटी सी चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा। अच्छा ये प्रोनाउन है, एक छोटी सी चीज़ डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे। अ, मैं इसका एक बार कलर चेंज कर लूँ। हम्म, एक छोटी सी चीज़ डिस्कस क्या कर लें, एक बी की फॉर्म मुझे आपको बतानी है। ये बी की फॉर्म, ये बी की फॉर्म, ये क्या है, एक वर्ब है। बी नाम की एक ये वर्ब होती है और इससे बहुत सारी वर्ब जो होती है वो ड्राइव होती हैं। इससे टोटल पूरी इंग्लिश ग्रामर में इकलौती ऐसी वर्ब है जिसकी आठ फॉर्म होती हैं। जरा देखना, इसकी जो इज एम आर बी ये होती है फर्स्ट फॉर्म, वोज वर ये होती है सेकंड फॉर्म, बीन ये होती है थर्ड फॉर्म, ये बीइंग वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में I N G इसको हम कहते हैं। देखना जरा फिर से गिनना, इज एम आर बी चार पाँच छः सात और आठ, टोटल आठ फॉर्म होती हैं। बी की इकलौती ऐसी फॉर्म है पूरी इंग्लिश ग्रामर में जिसकी कितनी फॉर्म होती है, आठ फॉर्म होती हैं। इतनी चीज क्लियर। अब इस सेंटेंस पे आते हैं। Amit is a singing a song, is singing a song. अब मैं आपसे पूछूं कि इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, तो वर्ब यहां पर काफी सारे बच्चे शायद जिनको अच्छे से पता होगा तो वो फर्दर ये कहेंगे कि सर ये है वर्ब, तो ये क्या है, वो ये कहेंगे कि सर ये है हेल्पिंग वर्ब, तो मैं ये कहूंगा तो फिर ये वर्ब ये कौन सी वाली वर्ब हुई, तो ये हुई मेन वर्ब। तो इन दोनों को तो वर्ब ही कहा जाएगा, इन दोनों को वर्ब भी कहा जाएगा, ये अलग-अलग डिफाइन करना होगा, हेल्पिंग वर्ब और ये मेन वर्ब। क्लियर। अभी इसके ऊपर आएंगे, ये चीज़ क्यों बनी है, इस हेल्पिंग वर्ब क्यों लगती है, वो सारी की सारी चीज़ें हम बाय मतलब लॉजिक, वो चीज़ें क्यों हुई हैं लॉजिकली हम उस चीज़ को डिस्कस करेंगे। अब ये कंटिन्यूस है, Amit is singing a song, Amit is singing what, what का रिप्लाई मिल रहा है, एक्शन इसके ऊपर हो रहा है, ये रिसीवर बन रहा है, तो ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा।
और इस सिंगिंग को करने वाला कौन है? अमित, तो ये सब्जेक्ट बनेगा। ये Noun है, प्रॉपर है, ये Noun है, कॉमन है। इतनी चीज क्लियर हो गई। अब यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर यह इज जो थी वो हेल्पिंग वर्ब थी, यहाँ पर आते हैं। अगर तुम इसे हेल्पिंग वर्ब कह देते हो, देखो ये बात गांठ बांध कर रख लो कि बिना मेन वर्ब के, बिना मेन वर्ब के और बिना सब्जेक्ट के सेंटेंस नहीं बन सकता, सेंटेंस नहीं बन सकता। सब्जेक्ट हिडन हो सकता है लेकिन सब्जेक्ट होगा जरूर। फिर से बता रहा हूं, बिना मेन वर्ब और बिना सब्जेक्ट के सेंटेंस नहीं बनता। अगर मेन वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। और सब्जेक्ट जो होता है वो हिडन भी हो सकता है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। अभी बहुत सोच समझ के बोलना पड़ रहा है कि कुछ चीज़ें ऐसी ना निकल जाएं जो शायद आपकी, आपने नहीं सुन रखी हो या फिर अभी भी कॉम्प्लिकेटेड हो जाए वो चीज़ें। तो जितना बता रहा हूँ उस पर फोकस करें कि जब भी मेन वर्ब आएगी उसका सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। अब देखना, अमित इज अ टीचर, अगर आप लोग इसको हेल्पिंग वर्ब कह दोगे तो मेन वर्ब कहाँ रहेगी? तो मेन वर्ब नहीं है। और ऐसा नहीं है कि सेंटेंस गलत है, सेंटेंस बिल्कुल सही है। एक बार मैं इसको रफ कर देता हूँ फिर से। सेंटेंस एकदम बिल्कुल सही है आप लोगों का। अमित इज अ टीचर, अगर आप इसकी हिंदी करते हो तो सेंटेंस यही बनता है ना, अमित एक टीचर है, अमित एक टीचर है, तो सेंटेंस बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ये जो इज है ना, ये यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब नहीं है, यहाँ पर है ये मेन वर्ब। अब जरा देखना ये मेन वर्ब क्यों है। देखो मेन वर्ब मैंने कहा जिसकी तीन फॉर्म होती है, जिसकी तीन फॉर्म होती है और जो एक्शन को बताते हैं। देखो वर्ब की बहुत सारी चीजें होती हैं जो एक्शन को बताते हैं, जो स्टेट को बताते हैं। एक स्टेटिव वर्ब जो मतलब किसी की स्टेट बताने वाले, किसी की दशा बताने वाले, उसको भी वर्ब कहते हैं। अभी वो जो स्टेटिव वाली चीजें हैं वो समझो कि बस मैंने नाम बोल दिया, सारी चीजें क्लियर करूंगा जितनी मैं बोल रहा हूं वो सारी चीजें। ऐसा नहीं है कि यहाँ बोल दिया फिर कभी कुछ चीज को कवर नहीं करूंगा, बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोगों को बतानी है। ऐसा समझो ये जो वर्ब है इस जो है ये बी की फॉर्म ही है, बी की फॉर्म इसकी तीन फॉर्म चलती है, ये रही फर्स्ट, ये रही सेकंड, ये रही थर्ड, तीन फॉर्म चलती है, इसलिए यहीं से आई है। ये मेन वर्ब का ये जो बी की फॉर्म होती है, ये जो बी की फॉर्म होती है ये हेल्पिंग वर्ब का भी काम कर देती है और ये मेन वर्ब का भी काम कर देती है। हेल्पिंग वर्ब का कब काम करती है, जब इसके बाद कोई वर्ब आ रही हो, जैसे ये रही सिंगिंग, ये वर्ब आ रही थी तब इसने हेल्पिंग वर्ब का काम कर दिया। मेन वर्ब का कब काम कर सकती है, जब इसके बाद जब, जब इसके बाद कोई भी अलग से वर्ब नहीं आ रही हो तब ये मेन वर्ब खुद बन जाती है। ये रही यहाँ पे। तो बी की फॉर्म क्या होती है, बी की फॉर्म एक ऐसी वर्ब होती है जो हेल्पिंग वर्ब का भी काम कर देती है और मेन वर्ब का भी काम कर देती है। हेल्पिंग वर्ब कब कहेंगे, जब इसके बाद अलग से कोई वर्ब आ रही हो तब इसको हेल्पिंग वर्ब कहेंगे। मेन वर्ब कब, जब इसके बाद कोई अलग से वर्ब नहीं आ रही हो, खुद वहां पे इकलौती वर्ब हो, वहां इसको मेन वर्ब कह देंगे। क्लियर हुआ। अब यहां पर आ जाओ जरा, अमित इज ए टीचर, कहाँ गया, हाँ, अमित इज अ टीचर, यहां पर इज जो होगी मेन वर्ब होगी, अमित क्या है यहाँ पे सब्जेक्ट है, अमित यहाँ पे सब्जेक्ट है। अब यहाँ पे फिर से आ जाओ, अब मैंने क्या कहा, ये एक वर्ब है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट की परिभाषा अब यहाँ पर चेंज हो जाएगी। सब्जेक्ट की परिभाषा अब चेंज कैसे हो गई? क्योंकि यहाँ पर एक्शन नहीं हो रहा। एक्शन कैसे नहीं हो रहा? जरा आप बोलकर देखो, Amit is a teacher, Amit एक टीचर है, क्या इसमें कोई एक्शन हुआ? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे तो एक स्टेट यानी एक स्थिति बताई गई, स्थिति बताई गई तो उसमें कोई एक्शन तो हुआ नहीं, तो एक्शन नहीं हुआ तो उसका डूअर कहाँ से आ जाएगा? डूअर नहीं होगा। तो यहाँ पर सब्जेक्ट किसको कहेंगे? यहाँ पे सब्जेक्ट कहेंगे जो मेन आइडिया है, जो सेंट्रल आइडिया है, जो मेन आइडिया है, सेंट्रल आइडिया है, उसको हम सब्जेक्ट कहेंगे। देखो सब्जेक्ट की परिभाषा धीरे धीरे चेंज होगी। आज अभी तक थोड़ा पिछली वीडियो में आपने इतना सीखा था कि सब्जेक्ट वो होता है जो एक्शन का डूअर होता है। अभी थोड़ी देर पहले भी वही चीज सीखी। अभी हम एक स्टेप आगे बढ़ चुके हैं। अरे सब्जेक्ट वो भी होता है जिसके बारे में मेन आइडिया या सेंट्रल आइडिया जिसके बारे में बात हो रही हो, वो भी सब्जेक्ट होता है। यहाँ पे बात हो रही है अमित के बारे में, यहाँ पे बात हो रही है अमित के बारे में, तो ये मेन आइडिया है, सेंट्रल आइडिया, तो ये सब्जेक्ट बनेगा। और वैसे ही इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे? Noun कहेंगे। Noun में भी क्या है? प्रॉपर है। इतनी चीज क्लियर हुई। अब यहाँ पर आ गया हूँ, ये ए आर्टिकल होता है। अब ये टीचर, अब बताओ टीचर क्या ऑब्जेक्ट बनेगा? देखो ऑब्जेक्ट बनने के लिए मैंने आप लोगों को दो कंडीशन बताई थी। ऑब्जेक्ट बनने के लिए दो कंडीशन होनी चाहिए, एक तो वट या होम का रिप्लाई, what या होम का रिप्लाई, दूसरा एक्शन का रिसीवर होना चाहिए, एक्शन का रिसीवर होना चाहिए। अब शायद आप लोगों को ये तो मिल जाएगा Amit is what, Amit is a teacher, sir what का तो रिप्लाई मिल रहा है, लेकिन क्या वो एक्शन का रिसीवर है वहां पे? अरे एक्शन का रिसीवर तो तब होता जब यहाँ पर एक्शन होता, तो ये तो कोई एक्शन वाली वर्ब है ही नहीं, ये तो स्टेटिव वर्ब है, स्टेट बताने वाली वर्ब है। जब एक्शन यहाँ नहीं हो रहा तो उसके लिए उसका ऑब्जेक्ट कैसे मिल जाएगा? तो उसका ऑब्जेक्ट नहीं है ये। तो टीचर यहाँ पर क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट तो किसी कंडीशन पर नहीं बनेगा। मैं आप लोगों के सामने फिर से वही पांच काम रखता हूँ इसके सामने। देखो ये Noun है, Noun है, कॉमन है, Noun है, कॉमन है, हर टीचर को टीचर ही कहोगे। और Noun क्या काम करता है? पांच काम करता है। Noun क्या काम करता है भैया? पांच काम करता है। उन पांच काम को मैं अभी आपके सामने यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ, एक एक करके चीजें क्लियर होंगी, देखना जरा। और पहला काम है सब्जेक्ट बनने का, पहला काम है सब्जेक्ट बनने का। क्या ये टीचर सब्जेक्ट बन सकता है? अरे टीचर सब्जेक्ट बन जाएगा तो ये अमित क्या बनेगा? ये वाला सब्जेक्ट बन गया तो ये वाला टीचर, टीचर जो है ये सब्जेक्ट बन नहीं सकता, जिसका टीचर बनने से काम खत्म हो गया। क्या ये ऑब्जेक्ट बन सकता है? जरा देखो जरा, क्या ये ऑब्जेक्ट बन सकता है? अरे ऑब्जेक्ट तो तब होता जब ये एक्शन का रिसीवर होता। एक्शन का रिसीवर कब होता? जब यहाँ पर एक्शन होता। एक्शन हो नहीं रहा तो ये एक्शन का रिसीवर नहीं होगा, इसलिए ये ऑब्जेक्ट भी नहीं होगा, ऑब्जेक्ट के नाम से भी कट गया। प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, क्या ये प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट हो सकता है? क्या इससे पहले कोई प्रेपोजिशन है? कोई भी प्रेपोजिशन नहीं है, इसलिए प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट, वो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट भी नहीं बन सकता। फिर आता है ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा ये ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो मैं आप लोगों को बाद में समझाऊंगा क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसलिए ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने की बात ही नहीं हो रही। अरे ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो तब होता ना जब यहाँ पे ऑब्जेक्ट होता, ऑब्जेक्ट नहीं तो ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी नहीं। ये बात चीज क्लियर। लास्ट काम बचता है हमारे सामने सब्जेक्ट।
सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। कैसे, जरा यहाँ पे लिख देता हूँ एस सी, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। कैसे है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, जरा देखो, ये अमित और ये टीचर कौन है भैया, दोनों एक ही तो हैं। ये टीचर जो है वो इसी अमित के बारे में तो बता रहा है, अमित इज ए टीचर। कौन भैया टीचर कौन है, अमित। अमित कौन है, ये टीचर, दोनों ही एक है। जब इसके बारे में बता दिया, उसको कॉम्प्लीमेंट ही तो कर दिया, उसको पूरा ही तो कर दिया, इसलिए जो टीचर है यहाँ पे ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा। जब भी, अब आओ जरा, जब भी बी की फॉर्म, ध्यान रखना, जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम कर देती है तो इसको एक और नाम से पुकारा जाता है, इसको कहते हैं हम लिंकिंग वर्ब। लिंक करती है, लिंक करती है किसको भैया, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को उसके सब्जेक्ट के साथ लिंक करती है, इसलिए उसको लिंकिंग वर्ब कहा जाता है, इसलिए ये यहाँ पे लिंकिंग वर्ब बन जाती है। और जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम करेगी, लिंकिंग वर्ब बनेगी, और इसके बाद हमेशा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आएंगे, इस चीज़ को ध्यान रख लेना। इतनी चीज़ क्लियर होगी। अभी तक हमने दो ही सेंटेंस किए हैं, और अब बात करें हमने क्या कर लिया, फिर से देख लेते हैं। Subject object already we have discussed in previous video. अब यहाँ पर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हो चुके हैं, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट हो चुका है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो चुका है, और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को मैं कुछ टाइम बाद, कुछ वीडियोस के बाद मैं इसको डिस्कस करूंगा, अभी नहीं कर रहा हूं मैं। इतनी चीज़ क्लियर होगी। फिर इसके बाद ये हमने एग्जाम्पल देखे थे। अब बात करें एग्जाम्पल के बाद प्रोनाउन की एक छोटी सी चीज़ रह जाती है, प्रोनाउन को हम डिस्कस और कर लेते हैं। देखो प्रोनाउन किसको कहते हैं, प्रोनाउन एक ऐसा वर्ड होता है, it stand for noun, ये एक Noun की जगह पे आता है, ये एक Noun की जगह पे आता है, एक मिनट, Noun की जगह पे आने यानी Noun की रिपीटेशन को रोकने वाले को हम प्रोनाउन कहते हैं। इतनी चीज़ क्लियर हुई, ये प्रोनाउन होता है, क्या काम करता है, वही काम करता है जो Noun करता है, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट बनना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना और object complement, same to same वही काम है। जरा देखो जरा, Ajay bought a bag for Shalini, यहाँ पर अजय ने एक बैग खरीदा शालिनी के लिए, तो यहाँ पर अजय, इसको अगर ब्रेक करूँ तो ये क्या हो गया, पहले तो वर्ब से करते हैं, ये वर्ब हो गया, ये वर्ब हो गया, इसको करने वाला कौन है, अजय, यहाँ पे हो गया ये सब्जेक्ट, और इसको हम इंग्लिश ग्रामर में क्या कहेंगे, Noun, Noun में भी कौन सा है, proper. Clear. Bought what bag receiver है, वट का भी रिप्लाई है, तो यहाँ पे ये बनेगा ऑब्जेक्ट, रिसीवर है और Noun है, कॉमन है, हर बैग को बैग ही कहोगे। फोर क्या प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद उसके क्या आते हैं, prepositional object, same to same वैसे ही था। अब इसके बारे में अगर आप जानते हो कि भैया अजय कौन था, ही, ही बोट, ये सेम टू सेम रखा, बैग के लिए हमने इट लगा दिया और शालिनी के लिए हर लगा दिया, ताकि आप, आप इनको जानते थे इसलिए रिपीटिशन ना रोकें, रिपीटिशन रोकने के लिए आपने उसके लिए प्रोनाउन का यूज कर दिया। सेम काम वही करेगा, ये सब्जेक्ट बनेगा, ये ऑब्जेक्ट बनेगा, ये, ये भी ऑब्जेक्ट बनेगा, ऑब्जेक्टिव केस है। ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे जब हम प्रोनाउन के लेक्चर पे जाएंगे। और अभी फिलहाल इतना ही बता रहा हूँ प्रोनाउन के बारे में, क्योंकि मैं पहला ही लेक्चर प्रोनाउन से स्टार्ट करूंगा तो मुझे लगता है कि यहाँ पर और ज़्यादा ना बताएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। प्रोनाउन की जब हम पहले से लेक्चर की शुरुआत करेंगे तो वहाँ पर बेसिक से लेकर एडवांस तक सारी चीज़ें वहीं कर लेंगे।
आई होप सो आप लोगों को ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगली बार जो अगली वीडियो में है हम एडजेक्टिव को डिस्कस करेंगे, एडजेक्टिव के बेसिक को डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद जो है ये बेसिक के लेक्चर खत्म होंगे, पता नहीं शायद आठ या दस लेक्चर जो है वो बेसिक के चलेंगे, फिर हम उसके बाद एडवांस पे या फिर कहेंगे डिटेल पे इन चीज़ों को करने वाले हैं। आई होप सो आप लोगों को सारी की सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, अगर नहीं हो गई हैं तो डाउट जो है अपने कमेंट सेक्शन में छोड़ दीजिए। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो इसको शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके एक लाइक से मोटिवेशन मिलती है बहुत ज़्यादा, और सब्सक्रिप्शन से तो और ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है, वीडियो बनाने के लिए मेहनत हिम्मत आ जाती है, वैसे हिम्मत तो ऑलरेडी भी है। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।